राची में जार्खन प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के एक अहम बैठक हुई जिसमें कई मुद्धों पर चर्चा की गई बैठक की अध्यक्षता प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामशर उराओ ने की जबकि बैठक में विधाय दल के निता इवं ग्रामिन विकास मंत्री आलमगीर आलम सभी जिलों के अध्यक्ष संगठन मूर्चा के अध्यक्ष समेत कई पतादेकारी मौजूद रहे डॉक्टर उराओ ने कहा कि 20 सुत्री और बोड निगम की काफी चर्चा हो रही है और बहुत जल्द ही इसका गठन किया जाएगा और कारेकरताओं को सम्वानित किया जाएगा अभी आप देख रहे होंगे कि भी सुत्री और निगरानी की चर्चा प्रूब हो रही है और हम अमीद करते हैं किसका गठन जल्द से जल्द हो जागा इसके संबंद में हम दों चर्चा किये उनकी राय मांगे उन्होंने बताया कि जो वरकर हैं जिनकी बदुरत पार्टी चलती है जो इलेक्शन में चुनाओ के समय काम करते हैं और पार्टी को पतह मिलती है उनको इससे नवा जा जाना चाहिए सम्माम से बढ़ते महंगाई के खिलाफ 17 जुलाई को सभी कारिकरता साइकल से निकलेंगे और 19 जुलाई को सभी पेट्रोल पंपर आम लोगों से राय जानेंगे वहीं 28 जुलाई को प्रदेश मुख्याले में मशाल जुलूस का आयजन किया जाएगा साथ ही आउट रिच अभियान जो चलाया जा रहा है उसकी जानकारी लोगों से ली जाएगी हमारे कंग्रेस पाटी सोनिया जी के द्वेश्टा में इने दिननार लिया है कि शरकार को किन्दी सरकार को जो इसकी लिए जिम्वार — उसका एख ककी경 समय मम होती है तो केंदी सरकार जिम्वार है उसका धाना क्रिस्ट किया जाए तो पेटोल डीजल के स्टेशन में हम लोग जाएंगे हमारे लोग जाएंगे रइस्टर लेके जाएंगे और उसमें सबसे दसकत कराएंगे जो इस तरह से बोलते हैं कि हाँ मागाय की मार उनमें पड़ रही है उनको दिक्कते हो रही है मागाय की होजा से उनका दसकतर लोग लेएगे